ये लीजिए मैडम पानी।
तुझे मेरी आवाज़ सुनाई नहीं देती? मैं इतनी देर से चिल्ला रही थी।
वो मैडम गेट पे गाड़ी आ गई थी जिसकी एंट्री कर रहा था, इस वजह से लेट हो गया था।
तेरे लिए गाड़ी की एंट्री करना ज़्यादा ज़रूरी था या मेरे लिए पानी लाना?
वो मैडम गेट पे गाड़ी थी, अगर मैं एंट्री नहीं करता तो आप गुस्सा हो जाते, इसलिए मैंने पहले एंट्री कर दी गाड़ी की, फिर आपको पानी ला के दिया। लेकिन आपने क्या किया, आपने तो मेरे पूरे कपड़े गीले कर दिए।
तेरे साथ ना मैंने ये सब कुछ जानबूझ के करा है ताकि तू ना अगली बार से ये गलती दोबारा से रिपीट ना करे।
मैडम मेरा काम थोड़ी है आपको पानी ला के देना, मेरा तो काम सिर्फ गेट पे खड़े रहने का है और गाड़ियों की एंट्री कराना है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी मैं आपको पानी ला के देता हूँ।
देख, मैं ना इस कंपनी की मैनेजर हूँ, तो जो मैं बोलूँगी ना इस कंपनी में वही होगा। और तू क्या है? तू एक मामूली सा गार्ड है दो टके का, तो अपनी ना औकात में रह, समझ गया तू?
मैडम माना आप इस कंपनी की मैनेजर हो, लेकिन मैं आपका गुलाम नहीं हूँ कि जो आप मुझे कहोगे मैं वो करूँगा। मेरा काम इतना ही है बस कि गाड़ियों की एंट्री कराना और गाड़ियों की देखभाल करना और गेट पे खड़े रह के और बाकी सिक्योरिटी देना, ना कि आपका पर्सनल काम करना। मैडम ये मेरा काम नहीं है कि आपको पानी ला के दूँ और पानी पिलाऊँ आपको।
अच्छा, आज ना तेरी जबान कुछ ज्यादा ही चल रही है कैची की तरह। तुझे पता है ना कि मुझे एक मिनट नहीं लगेगा तुझे कंपनी से धक्के मार के निकालते हुए। फिर तू क्या करेगा? दर दर की ठोकरी खाएगा और भटकेगा, समझ गया तू? तो अपनी ना जबान पे लगाम लगा ले, प्यार से समझा रही हूँ मैं तुझे।
अरे मैडम कोई गलती करूँगा तभी तो आप नौकरी से निकालोगे ना। और बदतमीजी ना मैं नहीं, बदतमीजी आप कर रही हैं, आप अपने मनमानी चला रही हैं।
अबे दो टके के इंसान, तू तू मुझे बताएगा? हाँ, तुझे पता है मैं क्या हूँ इस कंपनी में? मैनेजर की पोस्ट में हूँ। और तू क्या है? तू एक दो टके का सिक्योरिटी गार्ड है। कितनी सैलरी है तेरी? तू ना महीने के कमाता है आठ दस हजार रुपए, और मेरी सैलरी पता है कितनी है? सुन के ना तेरे कान बिल्कुल झंझना जाएँगे। पचास हजार रुपए, जितने इकट्ठे ना तूने कभी देखे भी नहीं होंगे, सपने में सोचे भी नहीं होंगे तूने। और तू मुझसे ऐसे बात कर रहा है, आगे से ना मुझसे ऐसे बात मत करियो।
मैडम इज्जत ना इज्जत सबकी करनी चाहिए, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर। और जो आज आपने मेरे साथ किया ना वो आपने बिल्कुल ठीक नहीं किया मैडम।
देख दो टके के चौकीदार, अगर तू चुप नहीं हुआ ना तो मैं तेरे साथ बहुत बुरा कर सकती हूँ, समझ गया तू? और वैसे भी ये मेरा राइट है तुम जैसे लोगों को सबक सिखाने के लिए ये सब करना, और मेरा जो मन चाहेगा ना मैं इस कंपनी में वही करूंगी, यहाँ मेरी चलती है। तो चुपचाप अपनी ये गंदी शक्ल लेके निकल जाए यहाँ से, चल।
मैडम अगर ऐसी बात है ना तो ठीक है, मैं आज ही ये नौकरी छोड़ दूंगा, लेकिन जो आपके पास मेरी तीन महीने की सैलरी एडवांस में है ना वो दे दीजिए।
अभिषेक, क्या हुआ? तुम ऑफिस छोड़ने की बात कर रहे हो और तुम्हारे कपड़े भी गीले हैं, क्या हुआ है?
अरे सर वो अ- अ- अभिषेक के कपड़े ना इसलिए गीले हो गए क्योंकि ये मेरे लिए पानी ला रहा था, तो रास्ते में पानी लाते लाते ना इसके ऊपर ही पानी गिर गया। मैं इसे कब से बोल रही हूँ कि जाके चेंज कर ले, लेकिन ये है कि यहीं खड़ा है, मुझसे बातें कर रहा है, चेंज ही नहीं कर रहा जाके। मैं इसे ये भी बोल चुकी हूँ कि अगर ऐसे ही रहेगा ना गीले कपड़ों में तो बीमार पड़ जाएगा, सुनता ही नहीं। आप ही बोलिए ना, जाएगा।
मुझे तो बात कुछ और लग रही है यहाँ पर। एक काम करो साक्षी, मुझे सच सच बताओ क्या हुआ यहाँ पर?
सर मैं बताता हूँ आपको। नहीं मैडम, अगर आज मैंने आपकी गलती छुपाई ना तो आगे भी आप मेरे साथ ऐसा ही करती रहोगी। सर हुआ कुछ ऐसा, थोड़ी देर पहले ना मैडम ने मेरे से पानी मंगाया था, लेकिन मैं लाने में थोड़ा सा लेट हो गया, तो मैडम ने मेरे मुंह पे पानी फेंक के मारा। अब सर आप ही बताइए, मैं सिक्योरिटी गार्ड हूँ, मेरा काम गेट पे रहने का है और गाड़ियों की एंट्री करवाने का है और गाड़ी की रखवाली करने का है, लेकिन लेकिन मैडम ने मुझसे ना पानी मंगाया और मैडम ने मुझे ये कहा कि तू इस कंपनी का नौकर है, मेरा जो मन करेगा मैं तुझसे वो कराऊंगी। अब सर आप ही बताइए ना, मेरा काम तो सिक्योरिटी देने का, ये सब काम थोड़ी करने का है। अब मैडम मुझे ना अपना पर्सनल नौकर समझती है, मैडम का आज नौकर नहीं आया जिस वजह से मेरे से ये सब काम करा रही है, और तो और ये कह रही है कि अगर तू काम नहीं करेगा तो तुझे नौकरी से निकाल दूंगी।
ओ अच्छा साक्षी, तुम इससे अपने पर्सनल काम करवा रहे हो, ये तुम्हारा कोई पर्सनल नौकर नहीं है, ये कंपनी का सिक्योरिटी गार्ड है और इसका काम है कि गेट के बाहर पे गाड़ियों को लगवाना। एक बात बताओ, तुम इसको यहाँ पे ऊपर बुला रहे हो और इसके पीछे से किसी गाड़ी में कोई नुकसान हो जाता है तो उसकी भरपाई कौन करेगा? तुम करोगे या फिर ये करेगा? कोई नहीं करेगा तुम में से, नुकसान उसका होगा जिसकी गाड़ी में हुआ है। और जो तुम इससे पर्सनल काम करा रहे हो ना साक्षी, मुझे तुमसे उम्मीद नहीं थी कि तुम इसके साथ में ऐसे काम करोगे। और एक चीज़ बताऊं, तुम्हारा कोई हक नहीं बनता इसके ऊपर पानी डालने का, इसकी बेइज्जती करने का, इवन इसका क्या किसी की भी बेइज्जती करने का। साक्षी, मैं तुम्हें फर्स्ट एंड लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ, आज के बाद तुमने इसके साथ में ऐसा बर्ताव दोबारा किया ना तो मैं तुम्हें नौकरी पे से निकाल दूंगा। और इसके साथ में क्या किसी और के साथ में भी दोबारा ऐसा किया ना तो तुम्हें छोड़ूंगा नहीं मैं।
नहीं सर, सर प्लीज़ सर ऐसा मत बोलिए सर, प्लीज़ सर, ये जॉब चली गई तो सर मैं क्या करूँगी, मैं तो कहीं की भी नहीं रहूँगी। देखिए सर, आगे से ना मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ, चाहे कोई छोटा हो बड़ा हो, मैं सबसे सबसे रिस्पेक्टफुली बात करूँगी, मैं कभी किसी से मिसबिहेव नहीं करूँगी सर, सोचूंगी भी नहीं sir. Sir I am really sorry sir, please माफ़ कर दीजिए।
तुम्हें मुझसे माफ़ी मांगने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि तुमने पानी मेरे ऊपर नहीं डाला, तुमने पानी अभिषेक के ऊपर डाला है। तो तुम इससे माफ़ी मांगो अभी के अभी।
अभिषेक प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। देखो जो हुआ ना अनजाने में हुआ, मैं तुमसे सबकी माफ़ी मांगती हूँ और आज के बाद ना मैं तुमसे कभी भी कोई पर्सनल काम नहीं कराऊंगी, इवन तुमसे कभी पानी भी नहीं मंगवाऊंगी। बस अभी के लिए तुम मुझे माफ़ कर दो प्लीज़।
कोई बात नहीं मैडम, मैडम मैं पानी लाने से मना नहीं कर रहा, मैं तो बस आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ किसी कारणवश अगर मैं लेट हो जाऊँ, चाहे मेरी जगह कोई और लेट हो जाए ना, तो उसके साथ ऐसा बर्ताव मत कीजिए।
बाकी अब तुम अभिषेक समझ गए ना तुम्हें क्या करना है, फटाफट से गेट पर जाओ और गाड़ियों की देखभाल करो। और साक्षी तुम, मैं एक मीटिंग से फ्री होकर तुमसे बात करता हूँ।